हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे चैनल Cooking Mukhiya पर। आज हम हेल्दी के साथ साथ सुपर डुपर टेस्टी नाश्ता बनाएंगे, वो भी एक चम्मच तेल से। कटोरी में बनाओ और कटोरी में ही खाओ, न ज़्यादा बर्तन गंदे करने की टेंशन। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए हमने एक शिमला मिर्च ली है और इसे हम काट लेंगे। इसे बारीक बारीक काटना है। तो देखिए इस तरह से हमने शिमला मिर्च को काट लिया है और इसी तरह से हमने ये बाकी सब्जियां भी काट ली हैं। तो यहाँ पे हमने प्याज, गाजर और हरी मिर्च को बारीक चॉप किया है। ये टमाटर, टमाटर के हमने बीज निकाल दिए हैं। अब यहाँ पे एक बोल लिया है, इसमें हमने आधा कप बेसन को छान के लिया है और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर एक इसका बैटर बना लेंगे। देखिए इस तरह से, और इसे एक मिनट तक अच्छे से फेंट लेंगे। देखिए कितना फ्लफी हो गया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी और डाल देंगे क्योंकि बैटर हमारा थोड़ा सा गाढ़ा है। तो देखिए इस तरह से हमने बना लिया। इसे दस मिनट के लिए हम रेस्ट करने के लिए रख देंगे। यहाँ पे हमने ये ब्रेड ली है, तो आप इसे कटोरी या गिलास से काट लें। देखिए इस तरह से। तो यहाँ पे हम कटोरी से काट रहे हैं। इस तरह से हमने ये सारा काट लिया है ब्रेड को। अब यहाँ पे ये कटोरी ली है, इसमें हम घी लगा देंगे। घी या ऑयल कोई भी लगा सकते हो। ये नाश्ता टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी है। ये आप अपने बच्चों के लंच बॉक्स में देंगे तो ये पूरा ख़त्म करके आएंगे और आपसे यही नाश्ता बनाने को कहेंगे। ये इतना टेस्टी बनता है। तो यहाँ पे हमने सब्जियाँ लिए, इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने सब्जियों को डाल दिया है। अब इसमें हमने थोड़ा सा ऑरिगेनो लिया है और थोड़ा सा नमक डाल दिया है। और ये लाल मिर्च अपने टेस्ट के अनुसार लें। और ये हमने cheese डाला है। cheese आप मोज़रेला या जो भी पसंद करते हैं वो डाल सकते हो। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। cheese डालने से बच्चों को बहुत ही अच्छा लगता है। अब यहाँ पे हम अपने बैटर को देख लेते हैं। तो इसमें हमने थोड़ा सा नमक, एक चम्मच चीनी और एक चम्मच ही ऑयल डाल के इसे मिक्स कर लेंगे। आप पहले भी डाल सकते हो। यहाँ पे दो पिंच हमने हल्दी ली है, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बैटर देख लीजिए ऐसा बनाया है। अब यहाँ पे एक चौथाई टीस्पून हमने इनो लिया है, इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब इन कटोरियों में जो ब्रेड काटी थी ना उसको रख देंगे और एक प्याज की स्लाइस रख देंगे इस तरह से।
और ये जो हमने प्याज टमाटर का मिश्रण बनाया था उसको रख देंगे। अब इसमें हम अपना बैटर डाल देंगे जो हमने बेसन का बनाया था। थोड़ा थोड़ा करके अच्छे से इसे हम फैला देंगे कटोरी में, ज़्यादा ऊपर तक ना भरें। इसी तरह से हमने तीनों कटोरियों को इस तरह से भर लिया है और हल्का सा टैप कर दिया है। इस पर हमने लाल मिर्च थोड़ा सा इस तरह डाल दिया है। अब यहाँ पे हमने कढ़ाई में पहले से ही पानी को गर्म करने के लिए रख दिया था, तो इसमें हम कटोरी रख देंगे। इसे 10 मिनट तक हम इसे पकाएंगे। तो 10 मिनट हो गए हैं। आप कोई टूथपिक या चाकू डालकर इसे चेक कर लें तो देखिए टूथपिक क्लीन निकली है। तो इसे हम निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो देखने से ही कितना शानदार ये नाश्ता लग रहा है। तो थोड़ा सा ठंडा हो गया, हाथ से इस तरह से करेंगे ये आसानी से निकल आएगा। और देखिए कलर देखिए कितना शानदार आया। अगर आपको हमारी recipe अच्छी लगती तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। अब इसे हम निकाल लेंगे। आप कटोरी में भी खा सकते हो, ये तो हमने आपको दिखाने के लिए निकाला है। तो इस तरह से हमने निकाल लिया है। देखिए शानदार नाश्ता हमारा बनकर तैयार होगा। ये कम समय में बनकर तैयार हो जाता है। अगर आपको हमारी recipe अच्छी लगी लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, take care, bye.